वृषभ राशि वाले जातकों, आइए जानते हैं जनवरी 2024 आपके लिए किस प्रकार का रहने वाला है। मैं हूं आपका आध्यात्मिक दोस्त Dr Mohit और आपके अपने चैनल VEDSAR SANSAR में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, जनवरी 2024 वृषभ राशि वाले जातक के लिए रहने वाला है बहुत ही खास। कुछ सावधानियां आपको बरतनी है, कुछ विशेष बातों का ध्यान रखना है और पूरा वर्ष 2024 किस प्रकार का रहेगा आपके लिए, इसके ऊपर भी हमने एक वीडियो बनाया है जिसे आप हमारे नए चैनल astrologer mohit शाह में जाकर देख सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो क्या सावधानियां बरतनी है, पहले हम इसके ऊपर बात करेंगे। देखिए, कुछ महत्वपूर्ण ग्रह जो वन ऑफ द सप्त ताराओं में होते हैं, सूर्य, मंगल, बृहस्पति, ये तीन ग्रह आपके त्रिक भाव में बैठे हुए हैं। थोड़ा सा चिंता होने का विषय है। इसका रीजन है कि सूर्य आपके केंद्र भाव के स्वामी हैं और मंगल आपके द्वादश भाव के स्वामी हैं। यह दोनों भाव मोक्ष का स्थान है और यहां पर अष्टम भाव में स्थित है। यह अष्टम भाव मारक भाव माना गया है। यह द्वादश भाव भी मारक भाव माना गया है, लेकिन यह जो चतुर्थ भाव है यह एक शुभ स्थान माना गया है, आपकी माता जी का स्थान है। हो सकता है माता जी के हेल्थ में आपको कुछ डिटोरिएशन देखने को मिले, माता जी के हेल्थ को लेकर आपको चिंतित हो सकते हैं, माता जी का सुख आपको प्राप्त ना हो ऐसा हो सकता है। लेकिन वहीं दूसरी ओर आपको ऐसे गुप्त गहन विद्या की प्राप्ति होगी, ऐसे ब्रह्म विद्या की प्राप्ति होगी जिसके माध्यम से आप मोक्ष को प्राप्त कर सकते हैं। अर्थात कि मोक्ष का ज्ञान आपको प्राप्त होगा इस जनवरी 2024 में, विशेष तौर पे 15 जनवरी तक। 15 जनवरी तक आपके इर्द गिर्द ऐसी घटनाएं, ऐसी दुर्घटनाएं भी हो सकती हैं, ऐसे सडन इवेंट्स होंगे जिसके माध्यम से, जिसे आप रीड करके अपने खुद के जीवन में हो रही जो गहन घटनाएं हैं, अपने खुद के जीवन में हो रही कुछ अहम पहलू है, उसे आप समझ सकते हैं। वह मोक्ष का भाव है। मोक्ष का भाव अर्थात कि निवृत्ति का भाव। निवृत्ति किसी भी चीज से निवृत्ति, लिबरेशन, फ्रीडम, इन चीजों का ज्ञान आपको होगा। थोड़ा सा संभल कर रहने की आवश्यकता है। वैसे तो राहु आपके एकादश भाव में गोचर कर रहे हैं और राहु की नवम दृष्टि आपके सप्तम भाव में पड़ रही है, तो अष्टम भाव में कोई भी दृष्टि नहीं है राहु की, तो सप्तम भाव भी एक मारक भाव माना गया है। लेकिन अगर राहु की दृष्टि यहां पर हो जाती तो सड़क दुर्घटना जैसे योग का भी निर्माण होता। फिर भी मैं आपको यह सजेस्ट करूंगा कि अपने वाहन को बहुत ही विचार करके, बहुत ही सोच समझ के, सतर्कता के साथ चलाएं, उसे हैंडल करें, तब आप बचे रहेंगे, क्योंकि वाहन दुर्घटना जैसे योग का भी निर्माण हो रहा है। चतुर्थेश यहां पर अष्टम भाव में स्थित है।
दोस्तों, यहाँ पर एक और योग बना हुआ है, राशि परिवर्तन योग बृहस्पति और मंगल के मध्य। ये दो भाव जो हैं, यह अष्टम भाव और द्वादश भाव, यह त्रिक भाव सबसे अशुभ भाव माना गया है। यह सडन इवेंट्स का स्थान है और यह व्यय का स्थान है। आपके जीवन में कुछ ऐसे सडन इवेंट्स हो सकते हैं जिससे बड़ा व्यय आपको हो सकता है, बड़ा खर्च आपको हो सकता है। तो दोस्तों, मैं आपको एक छोटा सा उपाय बतलाना चाहूंगा। सूर्यवार को सूर्य की वस्तु, मंगलवार को मंगल की वस्तु और बृहस्पतिवार को बृहस्पति की वस्तु किसी भी ब्राह्मण को कुछ दक्षिणा ग्यारह इक्कीस रुपए दक्षिणा के साथ आप दान में दे दें। आपका जो भी अशुभत्व है, ग्रह जनित और ग्रह जो इस अशुभ भाव में है, उसका नाश होगा और आप बचे रहेंगे। आइए अन्य विश्लेषण के ऊपर बात करते हैं। बाकी कर्म स्थान आपका बहुत ही उत्तम रहने वाला है। चंद्रमा आपके चतुर्थ भाव में रहेंगे और यहां पर से स्टार्ट होगा नया वर्ष, तो आपका मन भी बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल फील करेगा, बहुत अच्छा आप आनंदित फील करते रहेंगे जैसे ही नव वर्ष प्रारंभ होगा। और बस आपको ध्यान देने वाली बात यह है कि लगभग 10-11 जनवरी को, 10 जनवरी 11 जनवरी के आसपास आपका अष्टम भाव में चंद्रमा रहेगा। अष्टम भाव में जब चंद्रमा रहे तो आप बहुत ज़्यादा विचलित ना हो, क्योंकि यह योग भी बना हुआ है और साथ में अष्टम भाव में भी चंद्रमा आ जाएंगे, तो जातक बहुत ज़्यादा विचलित हो सकता है, बहुत ज़्यादा इमोशनल हो सकता है, मन में कोई घात लग सकता है, मन में कोई दूसरा व्यक्ति, कोई कोई दूसरा एलिमेंट प्रहार कर सकता है और उससे आपको बचना होगा। तो यहाँ पर आप सोच समझ कर रहें। बाकी आप किसी भी प्रकार के अस्त्र शस्त्र का प्रयोग बहुत ही सतर्कता के साथ करें, अन्यथा आपको हानि भी हो सकती है। कर्मस्थान के ऊपर हम बात कर रहे थे, कर्मस्थान में अच्छा परिणाम आपको मिलेगा। यहाँ पर शनि ग्रह के जो अपने मंत्री हैं राहु, यह कर्मस्थान से द्वितीय भाव में स्थित है, अर्थात कि यहाँ पर शनि और राहु एक साथ मिलकर कार्य कर रहे हैं आपके जीवन के कर्म स्थान को आगे बढ़ाने के लिए, आपके रोल्स रिस्पॉन्सिबिलिटीज को फुलफिल करने के लिए, आपके कुछ डिजायर्स को फुलफिल करने के लिए और आप अपने जीवन में आय के वृद्धि के लिए, इनकम के स्रोत की वृद्धि के लिए कार्य करेंगे, उसमें आपको सफलता भी प्राप्त होगी। आपके कई सारे नए लोगों से संबंध स्थापित होगा और कई सारे नए नेटवर्क सर्कल, फ्रेंड सर्कल आपके बनेंगे और उससे आगे चलकर अपने कर्म स्थान में लाभ होने वाला है। दोस्तों, बृहस्पति ग्रह अब अपने नॉर्मल चाल, मार्गी चाल में आ चुके हैं। थर्टी फर्स्ट दिसंबर को बृहस्पति वक्री चाल को छोड़कर मार्गी चाल में आए हैं। बृहस्पति यहां पर अब आपको बड़ा लॉस भी दे सकते हैं। फर्स्ट मई को बृहस्पति आपके लग्न स्थान में गोचर कर जाएंगे, लेकिन अभी यह जनवरी माह जो है ये स्पेशली बड़े फाइनेंशियल लॉस को दे सकता है। इस बड़े फाइनेंशियल लॉस को रोकने के लिए जो मैंने पहले उपाय बतलाया उसको आप करें, यह एक कारगर उपाय है, इससे आपको लाभ होगा।
शुक्र और बुध ग्रह, शुक्र का गोचर 18 जनवरी को आपके अष्टम भाव में हो जाएगा। 18 के बाद आपको पूर्ण रूप से अपना दाम्पत्य सुख प्राप्त होगा। आपको इन लॉज के फैमिली मेंबर्स की तरफ से भी लाभ की प्राप्ति होगी और अभी भी वर्तमान में भी यह एक विवाह का भी योग बनता है। किसी पुरुष के लिए यह विवाह योग का निर्माण कर रहा है, स्त्री के लिए भी विवाह योग का निर्माण कर रहा है, पुरुष के लिए अधिक रूप से, क्योंकि शुक्र जो है वह उसकी स्त्री है। तो वृषभ राशि वाले जातक आपको दाम्पत्य सुख पूर्ण रूप से प्राप्त होगा, अपने रिलेशनशिप पार्टनरशिप का सुख प्राप्त होगा और आपके विवाह होने का भी योग बन रहा है। इस अवधि में यदि आप पढ़ाई लिखाई आगे बढ़ाने के लिए सोच रहे हैं तो आपको किसी इंस्टीट्यूशनल फ्रेमवर्क में जाकर ना, अपितु आपको ऑनलाइन या फिर कोई वैसे टाइप के कोर्स जो क्लासरूम प्रोग्राम ना हो उसके माध्यम से आप आगे बढ़ सकते हैं। क्लासरूम प्रोग्राम में आपको लाभ नहीं होगा इस अवधि में। बाकी संतान का सुख से भी आप पूर्ण रूप से वंचित ही रहेंगे क्योंकि केतु का गोचर यहाँ पर हो रहा है। बाकी बुध की स्थिति जब अच्छी होगी तो आपको संतान का सुख मिल सकता है। ऐसा नहीं है कि पूरे साल ही नहीं मिलेगा, बुध की स्थिति के ऊपर भी डिपेंड करता है। बाकी आपकी कुंडली में कौन से ग्रह की कितनी डिग्री है, इन सभी चीज़ों को भी देखना आवश्यक है। बाकी एक इसका एक बेसिक परिणाम मैंने बतलाया। तो दोस्तों यह था मेरा एक छोटा सा विश्लेषण वृषभ राशि वाले जातक के लिए जनवरी 2024 किस प्रकार का रहेगा। आशा करता हूं आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको हमारे वीडियोस पसंद आते हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, हमारे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे नए चैनल में जाकर 2024 वृषभ राशि फल आप जरूर से देखें। दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।